अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel Zindagi Zeenat ki. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू परवल की सब्ज़ी। और परवल को मैंने छील लिया है, उसे वॉश करके कट कर लिए हैं और फिर एक बार और वॉश किया। उसके बाद तेल गर्म हो चुके हैं, कटे हुए फ्राई कर लेंगे। उसे अच्छे से फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा डीप ब्राउन नहीं करना है, लाइट भी नहीं रखना है। फ्राई करेंगे और थोड़ी देर के बाद जो कटे हुए आलू है ना, वो भी उसमें मिक्स कर देंगे और दो तीन हाथ चलाएँगे उसे। और इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है, स्मेल भी बहुत अच्छा आता है। जब आलू परवल फ्राई होता है ना तो उसकी जो स्मेल, उसकी जो खुशबू होती है ना, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये देखिए किस तरीके से हुआ, थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है और बहुत ही अच्छा फ्राई हुआ है। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट फ्राई हुआ है। खड़े मसाले रेडी करेंगे। मैंने ज़ीरा, लौंग, छोटी इलायची, दालचीनी के टुकड़े एंड दो तीन साबुत खड़ी मिर्च लिए हैं। जो गरम तेल है ना, उसमें हम लोग ज़ीरा डाल देंगे और मिर्च डालेंगे और उसके साथ लगे हाथ हम लोग जो खड़े गरम मसाले हैं ना, वो भी उसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद ये जैसे ही क्रैंकल होते हैं ना, तो हमने प्याज कट करके रखा है, उसे आप डाल देंगे और उसे थोड़ा सा सौटे होने देंगे। आपको प्याज बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, लाइट भी नहीं रखना है, एक परफेक्ट टेक्सचर जैसा मैं शो करती हूँ उस तरी उस पॉइंट पे आप उसे निकाल लेंगे। जब प्याज ब्राउन हो जाए ना, लाइट ब्राउन इस तरीके से, तो आप उसे निकाल लें एक अलग प्लेट में और उस सेम ऑयल में आप टमाटर को सौटे कर लें। बड़ी हिम्मत करके मैंने एक टमाटर यूज़ किया है। एक टमाटर थर्टी रुपीज़ का पड़ता है, मैंने तीन टमाटर नब्बे रुपये में लिए। तो बहुत ज़्यादा मतलब महंगाई है, बहुत ज़्यादा टमाटर महंगा है, फिर भी ये सब्ज़ी में थोड़ा सा एक टेस्ट आता है, that's why मैंने इसमें डाला। और जो हमने सौटे करके प्याज, टमाटर और साबुत लाल मिर्च, गरम मसाले डाले हैं ना, सबको एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे और उसके बाद उसे ग्राइंड कर लेंगे। आपको दरदरा सा पीसना है, बहुत बारीक नहीं और एकदम रफली भी नहीं, एक मतलब इस तरीके का टेक्सचर आना चाहिए, दरदरा सा होना चाहिए, ताकि मसाला जब भूने तो वो उसमें भी थोड़ा सा घुल जाए। उसके बाद हम लोग मसाले रेडी करते हैं। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, ज़ीरा, ज़ीरा पाउडर एंड गोल मिर्च पाउडर, ये और थोड़ा सा गरम मसाला, ये छः मसाले मैंने निकाल लिए हैं। और उसके बाद जो ऑयल था ना, जिसमें से हम लोग टमाटर निकाले थे, उसी में हम लोग इस मसाले को भी डाल देंगे। आपको बार-बार कढ़ाई या पैन चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सेम कढ़ाई में आलू परवल फ्राई करें, उसी में प्याज को भी सौटे करें, टमाटर को भी सौटे करें एंड द सेम कढ़ाई मसाले भी रेडी करेंगे। तो ये मसाले डालने के बाद जो हमने ग्राइंड करके एक थिक सा पेस्ट रखा है ना प्याज टमाटर का, उसे ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे चलाएंगे। जार में जो भी लगे हुए मसाले होते हैं ना, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और डाल देंगे इसमें, और इसे लो फ्लेम पे बहुत इत्मीनान से आराम से आप इसे चलाइए। और उसके बाद एक लिड से इसे कवर अप कर दीजिए। ये बबल्स आना शुरू हो गया, कवर अप कर दीजिए। कवर अप करके धीमी आंच पे थोड़ी देर हम लोग पकने देंगे मसाले को। उसके बाद लिड को ओपन करेंगे और जो हमारे फ्राई किए हुए आलू और परवल है ना, उसे ऐड कर देंगे। इसमें चला देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एक एक मतलब सब्ज़ी के जो पीसेस हैं उसमें मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया है और अच्छे से मिला भी दिया है, दो तीन हाथ अच्छे से चला भी दिया है। और उसके बाद again we will do same procedure, फिर से उसे कवर अप हम लोग कर देंगे और लो फ्लेम पे थोड़ी देर आराम से उसे पकने देंगे। फिर मैंने करेंगे और उसे अच्छे से चलाएंगे। ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल ही ड्राई हो चुका है, अच्छे से मतलब भुन चुकी है सब्ज़ी। उसके बाद हम लोग वहाँ पे पानी ऐड कर देंगे और उसे फिर से हम लोग ढक देंगे। आ, पानी इसलिए ऐड किया कि थोड़ा लो फ्लेम पे इसे और पकने देंगे ताकि जो परवल है ना वो फ्राई होने के दरमियान तो थोड़ा सा गल गया, लेकिन थोड़ा सा और अच्छा सा मतलब इसका टेक्सचर भी बने और थोड़ा सा गल भी जाए। तो पानी लगा दिए हैं और उसे कवर अप करके हम लोग at least for five to seven minutes उसे छोड़ देंगे। ये मैंने ढक दिया इसे और फ्लेम ऑफ कर दिया है। और ये देखिए सब्ज़ी का टेक्सचर, ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बना था। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। मैं सर्व करूँगी इसे, निकाल लूँगी एक बॉल में। और इस सब्ज़ी को ना पूरी, कचौड़ी, पराठा, फ्राइड राइस, जीरा राइस, किसी भी चीज़ के साथ हैं। ये बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। प्लीज़ एक बार ज़रूर बनाएं, please try it for once. और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching my videos.